क्या आप लोगों को पता है? जब Manhattan Project के प्रमुख Robert Oppenheimer से ये पूछा गया कि मानवजाती के इतिहास में पहला न्यूक्लियर एक्स्प्लोजन सफलता पूर्वक करने पर उन्हें कैसा लगा तो उन्होंने कहा कि ये मानवजाती का नहीं बलकि Modern World का पहला न्यूक्लियर एक्स्प्लोजन है उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वे प्राचीन हिंदू ग्रंथों और हिंदू संस्कृती से बहुत प्रभावित थे जिससे वो भगवत गीता और महाभारत जैसे हिंदू ग्रंथों को अक्सर पढ़ा करते थे क्योंकि महाभारत में पूरी दुनिया को खत्म करने वाले अनेकों अस्त्रों का वर्णन है जिन में से ब्रहमास्त्र सबसे शक्तिशाली माना जाता है और यहीं से उन्हें परमानु हत्यार बनाने का ग्यान मिला बहुत कम लोग जानते हैं कि रॉबर्ट ओपनहाइमर ने महाभारत पढ़ने के लिए संस्कृत की शिक्षा भी ली थी और उन्हें संस्कृत का भी ग्यान था